So hey guys welcome to my channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि चीप पेंसिल में सबसे बेस्ट पेंसिल कौन सा है। इस पेंसिल की प्राइस के हिसाब से क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और काफ़ी हाई एंड क्वालिटी का पेंसिल है और प्राइस बहुत ही कम है। बिगिनर्स के लिए तो बहुत ही अच्छा है। इससे आप अच्छे अच्छे टाइप की स्केचेस बना सकते हो। ये जो रिट्रीवर डॉग देख रहा है, ये मैंने इसी पेंसिल से बनाया है और काफ़ी रियलिस्टिक लुक आ रहा है। ये मैंने बहुत पहले बनाया था। अभी मैं दिखाने वाली हूँ एक ओल्ड मैन की स्केच। ये हाइपर रियलिस्टिक स्केच है। आप देख सकते हो काफ़ी रिंकल्स है फेस में और काफ़ी स्मूथ भी लग रहा है फेस। तो बहुत अच्छे से आप बना सकते हो और ब्लेंड बहुत इजीली हो जाता है क्योंकि इसका जो कि ग्रेफाइट है वो बहुत सॉफ्ट है और इस प्राइस रेंज में ऐसा क्वालिटी बहुत कम ब्रांड ही देता है। नॉर्मली मैं पहले कैमलिन यूज़ करती थी। जब से मैंने ये पेंसिल्स ट्राई किए हैं उसके बाद से मैंने अप्सरा और कैमलिन यूज़ करना बंद कर दिया था, जो कि मैं प्रैक्टिस के लिए यूज़ करती थी। और मुझे ऐसा रिज़ल्ट दिखने लगा कि जैसे कि हाई एंड ब्रांड्स देते हैं रिज़ल्ट्स यूज़ करने के बाद, वैसा रिज़ल्ट्स मुझे मिलने लगा। और ये दीपिका पादुकोण वाली स्केच मैंने यही पेंसिल से बनाई थी। बहुत ही हाइपर रियलिस्टिक लग रहा है और बहुत फ़ोटो लाइक रिजल्ट्स आए हैं। और ये पेंसिल है Artline six love art sketching pencils and इसके ग्रेज आते हैं H B, two B, four B, six B, eight B और टेन बी। जैसे कि नॉर्मली कैमलिन्स और अप्सरा में आते हैं वैसे ही। इसका क्वालिटी इतना अच्छा है। पहले जब मैं कैमलिन और अप्सरा यूज़ करती थी, उसके बाद मैंने जब ये वाला मंगवाया तब पता चला कि अच्छे पेंसिल्स कैसे होते हैं और कम प्राइस में भी इतना अच्छा पेंसिल मिल जाएगा। जैसे कि इसका प्राइस है सेवेंटी रुपीज़ और आप लोकल में लेने जाओगे मार्केट में मिल जाता है तो आप सिक्सटी में भी मिल जाएगा आपको डिस्काउंट देके। और अगर आप ऑनलाइन बाई करना चाहते हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वहाँ से बाई कर सकते हो। मैंने भी यहाँ वहाँ से ही मंगवाया क्योंकि हमारे लोकल मार्केट में ये वाला पेंसिल नहीं मिलता। और ऑनलाइन में शायद शिपिंग मिला के एटी तक आ ही जाएगा आपका, लेकिन एटी में भी होने के बाद भी आप इतना अच्छा क्वालिटी का पेंसिल आप एटी में सिक्स पेंसिल मिल रहा है तो और क्या चाहिए। तो मैंने एक साथ तीन चार पैकेट मंगवा के रखे हैं क्योंकि ये पेंसिल्स मुझे बहुत अच्छे लगते हैं और इनका प्राइस भी बहुत कम है और रिज़ल्ट तो बहुत ही हाई एंड पेंसिल जैसे देता है।
आप देख सकते हो कितना अच्छा रिजल्ट देता है ये पेंसिल। ओके, तो मैं अभी आपको आ, इसका शेड में बता देती हूँ ग्रेड के हिसाब से शेडिंग करके। ये एच बी पेंसिल है और एच बी बहुत ही हार्ड पेंसिल होता है क्योंकि इसका ग्रेफाइट सबसे हार्डेस्ट होता है, फिर भी ये काफ़ी स्मूथ है। तो ये है एच बी। तो अभी मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करके दिखा दूँगी ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। इसका पिगमेंट आप देख सकते हो कितना डार्क है, एट बी और सिक्स बी। अभी मैं थोड़ा ब्लेंड करके दिखा दूँगी। ब्लेंड करने के बाद ये बहुत ही स्मूथ लगता है, जैसे कि एच बी स्किन के लिए परफेक्ट है। आप देख सकते हो कि एच बी को ब्लेंड करने के बाद कितना स्मूथ हो गया है और बाकी का ग्रेफाइट तो बहुत सॉफ्ट होता है, वो और भी स्मूथ लगेगा। तो मैं थोड़ा फास्ट करके दिखा दूँगी। अब मैं इसको इलेक्ट्रिक इरेजर से इरेज करके बताऊंगी। टेन बी सबसे हार्ड होता है इरेज करने में क्योंकि इसका चारकोल बहुत सॉफ्ट होता है। सबसे डार्केस्ट पेंसिल को इरेज करना बहुत मुश्किल होता है, फिर भी ये कितनी अच्छी तरह से इरेज हो पाया है आप देख सकते हैं। इससे हेयर की हाईलाइट बहुत अच्छी होती है, इसलिए मैं स्टेडलर यूज़ करने के बाद भी मैं एट बी और टेन बी को हेयर और बियर्ड में यूज़ करना पसंद करती हूँ क्योंकि इसमें हाईलाइट देना भी बहुत आसान है। आप देख सकते हो कितने क्लियर डॉट्स बन गए हैं एट बी में, और बाकी का ग्रेड्स तो बहुत आसानी से हो जाएगा। अब नीडेबल इरेजर से करके देखते हैं। नीडेबल इरेजर से डार्केस्ट पेंसिल इरेज करना काफ़ी मुश्किल है, फिर भी ये जितना हो सके काफ़ी अच्छा रिजल्ट दे रहा है। इसलिए मुझे ये वाले पेंसिल्स बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि आसानी से हाइलाइट्स दे सकते हैं, फेस में हाइलाइट्स दे सकते हैं। लोअर ग्रेड्स में तो काफ़ी अच्छे से हो जाता है, लेकिन डार्केस्ट ग्रेड में इरेज करना काफ़ी मुश्किल होता है, फिर भी इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। जैसे कि सबको पता है कि टॉम्बो मोनो सबसे बेस्ट होता है हेयर डिटेल में और पतले पतले हाइलाइट्स देने में, इसलिए मैं टॉम्बो मोनो से भी ट्राई करके देख रही हूँ। अब देख सकते हो कितना शार्प हो रहा है, कितना शार्प इरेज हो रहा है टॉम्बो मोनो से, और इसलिए मुझे ये पेंसिल्स बहुत पसंद है।
अगर आपको ये वाली पेंसिल्स बाय करनी हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दे दूँगी, ऑनलाइन आप जाके बाय कर सकते हो। और इन पेंसिल्स को यूज़ करके आप जो भी आर्टवर्क्स बनाओगे मुझे इंस्टाग्राम में टैग कर देना। मेरा लिंक, इंस्टाग्राम का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, या फिर आपको स्क्रीन में शो हो रहा होगा, ये वाला मेरा instagram id है, आप जाके मुझे फॉलो कर सकते हो। और मुझे अपने आर्टवर्क्स टैग करना, मैं आपका आर्टवर्क्स को अपने स्टोरीज़ में लगाऊंगी और आपको टैग भी करूंगी। Thank you so much for watching, bye.